जय माता दी मित्रों। मित्रों Maa Kalka Astrology चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप हमारी लेटेस्ट वीडियो को देख सकें। मित्रों, आज हम चर्चा करने वाले हैं राहु के षष्ठम भाव में प्रभाव को लेकर। आइए चर्चा शुरू करते हैं। देखिए मित्रों, ये कुंडली में आपको देखना है कि अगर आपकी लगन कुंडली को देखिए और लगन कुंडली के अंतर्गत राहु जो है इस भाव में, जो कि कौन सा भाव है, षष्ठम भाव है, 6th House है, अगर यहाँ पर बैठा है तो ये जो प्रभाव होगा तो आप उसको जो है ये वीडियो जो है आपके लिए फिर लाभप्रद होगी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये भाव जो होता है इसको लगन कहते हैं और इसको प्रथम भाव कहते हैं। तो प्रथम भाव हो गया, ये द्वितीय हो गया, ये तृतीय हो गया, ये चतुर्थ भाव हो गया, ये पंचम हो गया और ये षष्ठम। इस तरह कुंडली में द्वादश भाव जो है होते हैं। और आज हम जो प्रभाव देख रहे हैं वो राहु का षष्ठम भाव में प्रभाव देख रहे हैं। देखिए इस प्रभाव, अगर राहु जब षष्ठम भाव में बैठेगा तो यहाँ पर देखिए पॉजिटिव जो है और नेगेटिव दोनों तरह के इफेक्ट जो है आने वाले हैं। तो आपको एक बात का अवश्य ध्यान रखना है कि अब देखिए राहु अगर पॉजिटिव है आपकी कुंडली के अंतर्गत तो उसके किस प्रकार से आप देख सकते हैं। एक तो देखिए यहाँ पे शत्रु, मित्र और समराशि जो हमने बताई है, तो जैसे अगर राहु जो है सूर्य और चंद्रमा की राशि में होते हैं, बैठते हैं, तो वहां पर थोड़ा नेगेटिव इफेक्ट्स दे देते हैं। और साथ ही साथ आपको जो है इस भाव के स्वामी की, षष्ठम भाव के स्वामी की स्थिति को भी देखना होगा। और मित्र राशि में ही अच्छा परिणाम देते हैं। शुक्र की राशि हो गई, बुध की राशि हो गई, शनि की राशि हो गई और गुरु की राशि जो है धनु राशि में ये नीच के हो जाते हैं, तो वहां पर ये अपना नेगेटिव इफेक्ट दे देते हैं, नीच के माने जाते हैं। तो ये भी आप बात आपको जो है ध्यान में रखनी होगी। तो अब देखिए यहां पर अगर हम बात करते हैं राहु जो है अगर षष्ठम भाव में है, एक बात और है कि राहु जो है मैलेफिक प्लैनेट्स है, एक तरीके से ये पाप ग्रह है। तो जब ये पाप ग्रह है और ये जो भाव होते हैं ये भी त्रिक भाव होते हैं। 6 8 12 की अगर हम बात करते हैं तो छठा भाव को भी जो है एक तरीके से जो है त्रिक भाव है और साथ ही साथ यहाँ पर पापी ग्रह जो है राहु बैठ जाते हैं। तो जैसे माइनस माइनस प्लस होता है, इसी तरीके से आप समझ सकते हैं कि ये राहु षष्ठम भाव में अच्छा ही परिणाम देते हैं, लगभग लगभग ये सभी को एक अच्छा परिणाम देते हैं। तो आइए चर्चा करते हैं। तो सबसे पहले इसके प्रभाव को समझने के लिए आपको 6th House को समझना होगा, मतलब षष्ठम भाव को समझना होगा। देखिए षष्ठम भाव किसका भाव होता है? षष्ठम भाव जो हम कहते हैं रोग, रिपु, ऋण की अगर हम बात करते हैं, मतलब शत्रु की बात करते हैं, बीमारी की बात कर देते हैं, कर्ज की बात कर देते हैं, या मुकदमे लड़ाई झगड़े की अगर हम बात कर देते हैं, कंपटीशन की बात करते हैं, प्रतियोगिता जो होती है अगर हम उसकी बात करते हैं, या फिर नौकरी की बात करते हैं, जॉब वगैरह की अगर हम बात करते हैं, तो उन सब का जो विचार होता है उसका विचार जो है 6th House से जो है होता है। यहां तक कि एडिक्शन वगैरह की अगर हम बात करें, किसी चीज की लत लग जाना, इन सब का विचार भी 6th House से होता है।
साथ ही साथ यहाँ पर एक बात का और विचार करना होगा, क्योंकि 6th house जो है, अगर यहाँ पर अगर आप बात करते हैं रोग है, रोग भाव है, तो यहाँ पर यह भी बात का विचार होता है कि अगर व्यक्ति ज्यादा भोग करता है तो वो रोग में तब्दील हो जाता है, इस बात का भी आपको विचार करना चाहिए। अब देखिए राहु, आपने 6th House के, 6th House को समझ लिया, अब आपको राहु को भी समझना होगा। तो देखिए राहु क्या है, राहु जो है माया है, राहु भ्रम है, राहु जो है व्यक्ति की इच्छाएं हैं, डिजायर्स हैं, और पूर्व भव की इच्छा जो है, जो पूर्व भव में आपकी रह चुकी इच्छा है, उसी का ही अगर हम बात करते हैं राहु जैसे षष्ठम भाव में, तो यहां से कहीं ना कहीं जो है राहु जो है इच्छाएं होती हैं, डिजायर्स होती हैं। और अगर बात करें भौतिक, भौतिकता की अगर हम बात करें, मेटेरियलिस्टिक वर्ल्ड की अगर हम बात करें, उन सबको हम राहु से जोड़ते हैं। झूठ की अगर हम बात करें, झूठ, फरेब, धोखे की अगर हम बात करते हैं, तो वो सब का जो संबंध होता है वो सब राहु से संबंध होता है। तो अब इस 6th House के अंदर जो है राहु अगर बैठ जाते हैं तो क्या-क्या परिणाम देख सकते हैं। तो सबसे पहले तो एक बात यहां पर देखते हैं कि ऐसा व्यक्ति जो है स्ट्रॉन्ग डिजायर होती है टू सर्व अदर, अर्थात जो है क्योंकि ये भाव क्या है, नौकरी का भाव है, तो यहां पर क्या है कि यहां पर जो व्यक्ति होता है वो नौकरी, मतलब नौकरी का मतलब जो है सेवा की अगर हम बात करते हैं, तो यहां पर व्यक्ति एक बात यह भी रहती है कि ऐसा व्यक्ति दूसरे लोगों की सेवा करने का जो है भाव रखता है। जो व्यक्ति जो है आर्थिक रूप से कमजोर होते हैं तो उनके आर्थिक रूप से सेवा करते हैं, मतलब शारीरिक रूप से, आर्थिक रूप से, सब प्रकार से ऐसा व्यक्ति जो है सेवा का भाव रखता है। और इनके जीवन में एक बात यह भी रहती है कि अगर इन्होंने जीवन में जो कष्ट देखे हैं, ये चाहते हैं कि वो मतलब दूसरे लोग जो हैं, जो दूसरे दुखी लोग हैं, वे इस तरीके के कष्ट ना सहें, वे इन, इस प्रकार से ये लोग जो होते हैं उनकी सेवा का, उनके लिए सेवा का भाव रखते हैं और उनकी सेवा करना चाहते हैं। कुछ इस प्रकार से इनका जो है भाव रहता है। देखिए ये राहु जब षष्ठम भाव में बैठता है तो यहां पर क्योंकि इस भाव से अगर हम नौकरी का विचार करते हैं, मतलब यहां पर जो है ऐसा व्यक्ति जो है, क्योंकि डिजायर, राहु क्या है, डिजायर से इच्छा की अगर हम बात करें तो ऐसा व्यक्ति जो है अगर बिजनेस और नौकरी की अगर हम बात करें तो उसमें नौकरी करना ज्यादा पसंद करता है, या फिर आप कह सकते हैं नौकरी करते हैं, ऐसा भी आप यहां पर समझ सकते हैं। मतलब इस तरीके से कि बिजनेस और नौकरी में अगर बात करें तो ये नौकरी करते हैं, ऐसा यहां पर आप देख सकते हैं। और साथ ही ये क्योंकि राहु जो है 6th House के अंतर्गत जो है ये व्यक्ति काफी मेहनती होते हैं, साहसी प्रवृत्ति के होते हैं, निडर होते हैं, मतलब अर्थात ये जो है डरते नहीं है। शत्रु की अगर हम बात करते हैं तो शत्रु को भी मतलब जो है शत्रु के साथ भी मतलब जो है अपना काम निकाल लेना जो है, या फिर जो है अगर शत्रु परेशान करना है तो उसको भी दबा कर रखना जो है, इस प्रकार से ये जो है इनके अंदर दम रहता है, ऐसा आप यहाँ पे समझ सकते हैं। साथ ही कंपनी के अंदर भी ऐसा व्यक्ति अगर हम बात करें, जॉब प्लेस की अगर हम बात करते हैं तो वहां पर भी अपने काम से जो है अपने बॉस को या फिर प्रोफेशन मतलब जो है या कंपनी के और बंदे की अगर हम बात करते हैं तो सबको मतलब खुश रखते हैं अपने काम से, अर्थात ये काम जो है अपने परफेक्ट तरीके से अपना काम करते हैं जिससे सामने वाले बंदे जो हैं खुश रहते हैं, ऐसा इनका जो है नेचर होता है। तो इस तरीके से ये काम करते हैं। साथ ही साथ इनका जो जॉब प्लेस होता है, राहु जब 6th House में होता है तो सातवीं दृष्टि से देखिए द्वादश भाव को भी देखता है, तो इनका सिक्स्थ जो जॉब प्लेस होता है, वर्क जॉब की अगर हम बात करते हैं, वो जो है फॉरेन से भी जुड़ा होता है, ऐसी स्थिति व्यक्ति के साथ जो है होती है। और ऐसा व्यक्ति हमने बताया कि काफी हार्ड वर्कर होता है और ऐसे व्यक्ति डेली जो है 12 से 14 घंटे की अगर हम बात करते हैं तो कहीं ना कहीं मतलब काफी हार्ड वर्क जो है ऐसा व्यक्ति जो है करता है। और अगर हम बात करते हैं ऐसे व्यक्ति राहु की अगर नेगेटिव बात, नेगेटिव की अगर हम बात करें, अगर आपकी कुंडली में राहु जो है नेगेटिव परिणाम दे रहा है तो देखिए कार्य क्षेत्र में ऐसे व्यक्ति को फिर जो है आ, मतलब आए दिन जो है बाधाएं, रुकावटें, इस तरीके की समस्या जो है व्यक्ति के साथ आती रहती है अगर राहु नेगेटिव दे रहा है। अदर अदरवाइज जो है वैसा व्यक्ति मतलब जो है जॉब में भी काफी उन्नति करता है और अच्छे पद पर प्राप्ति जो है व्यक्ति जो है कर जाता है, ऐसी स्थिति व्यक्ति के साथ होती है। अब यहां पर एक बात और होती है कि ऐसे व्यक्ति के जीवन में क्या होता है, देखिए राहु का काम होता है कुछ भी काम करना सडन तरीके से, अचानक वाली स्थिति व्यक्ति के साथ बनाता है। तो ये देखिए नौकरी के अगर हम बात करते हैं, नौकरी की अगर हम बात करें या फिर ऐसा ही स्थिति व्यक्ति के साथ बनती है कि जैसे अगर व्यक्ति नौकरी के लिए तैयारी कर रहा है, कंपटीशन की बात कर लेते हैं पहले हम कि किसी कंपटीशन की बात तैयारी कर रहा है, प्रतियोगिता जो भी कुछ होनी हो उसकी तैयारी अगर कर रहा है तो हो सकता है कि पहली स्थिति इतनी खराब व्यक्ति की बन जाए कि व्यक्ति बिल्कुल हार जाए, मतलब अब उसको ऐसा लगने लगे कि भाई अब तो मेरा कुछ नहीं होने वाला है। फिर उसके बाद अचानक से उसने जो है एक सडन एक कोई एग्जाम, मतलब जैसे उसी में ही या फिर जो भी एग्जाम वो देना चाह रहा था वो ऐसे उसने दे दिया कि अब तो कुछ नहीं होना है और अब ऐसे ही चला गया और देकर आ गया। तो एक ऐसी स्थिति बन जाती है, मतलब सडन तरीके से उसका सिलेक्शन हो जाता है। ऐसा ही काम जो है व्यक्ति के साथ नौकरी में भी, जैसे कंपटीशन में बताया इसी तरीके से नौकरी में भी कि भाई बहुत सारी नौकरी में इंटरव्यू देकर आ चुका है लेकिन कुछ भी नहीं हुआ, फिर एक दिन ऐसी कंपनी में जा रहे हैं नॉर्मल, उसको कोई एक्सपेक्टेशन नहीं है और सडन तरीके से उसकी जो है मतलब वहां पर भी जॉब जो है लग जाती है, उसके सारे काम उस दिन बन जाते हैं। ऐसी स्थिति व्यक्ति के साथ बन जाती है। उस दिन उसको ऐसा लगता है कि भाई मेरा लक चल गया है, जो है भाग्य ने साथ दे दिया या फिर कोई तुक्का लग गया, मतलब ऐसी स्थिति की सडन तरीके से वहां पर उसको कोई एक्सपेक्टेशन नहीं होती है, अनएक्सपेक्टेड वर्क जो करा देता है वो राहु करा देता है, ऐसी स्थिति व्यक्ति के साथ बन जाती है। तो कंपिटिटिव पर्सनैलिटी होती है ऐसे व्यक्ति की, आप समझ सकते हैं कि क्योंकि देखिए इनके जीवन में होता क्या है, प्रतियोगिता की अगर हम बात करते हैं वो जो है लाइफ में जो है मतलब ये सब चीज चलती रहती है कि अगर हम बात करें कि लाइफ में जॉब प्लेस की अगर हम बात करें वहां पर जो है इंटरव्यू की बात करें, एग्जाम की बात करें, वो चलते रहते हैं। मतलब आप इसको इस तरीके से समझ सकते हैं कि अगर किसी व्यक्ति को इस मतलब 6th house में अगर किसी व्यक्ति की राहु है तो हो सकता है स्कूल की अगर हम बात करें तो किसी स्कूल में अगर एडमिशन लेना है तो वहां पे एग्जाम इंटरव्यू देकर जो है व्यक्ति जाता है। आगे कॉलेज की बात करते हैं तो वहां भी एग्जाम इंटरव्यू देकर जाता है। और फिर उसके बाद जो है अगर जॉब की भी अगर हम बात करें तो वहां पे भी जॉब में भी मतलब उसके एग्जाम इंटरव्यू मतलब ये सब जो चीजें होती हैं ये सब चलते रहते हैं। मतलब कहीं ना कहीं जीवन में, क्योंकि राहु 6th house में बैठकर जीवन में जो प्रतियोगिता है मतलब कंपिटिटर्स जो है उसके जीवन में जो है बने रहते हैं, ऐसा आप यहां पर समझ सकते हैं। अर्थात थोड़ा सा सक्सेस लेने के लिए, पाने के लिए जो है स्ट्रगल व्यक्ति को जो है करना पड़ता है, इस तरीके से होता है। और एक बात और रहती है कि ऐसे व्यक्ति के जो है जीवन में उनसे हाई लेवल का बंदा जो है हमेशा बना रहता है। इस बात को किस प्रकार से आप समझते हैं? देखिए, हो सकता है कि ऐसा व्यक्ति अगर स्कूल लाइफ की अगर हम बात करें तो स्कूल लाइफ में जो है जैसे उनकी क्लास में जो है उनसे ज़्यादा जो है लेवल का एक बंदा हमेशा हो, जो है एक या दो बंदे की अगर हम बात करें, मतलब कई मतलब ये नहीं कि भाई ये सबसे टॉप पर है उसके बाद कोई हो, मतलब क्योंकि क्या होगा, देखिए अगर ये टॉप पर है तो फिर वहां पे कंपटीशन वाली स्थिति नहीं रहेगी। तो होता क्या है कि ये एक लेवल दो लेवल कम नीचे होंगे और इनसे ऊपर कोई होगा जिसके साथ इनका कंपटीशन जो है बना लगातार जो है बना रहता है। और हो सकता है कि जो काम इनके स्कूल में हो, अगर ये ट्यूशंस में जाते हैं तो वहां पर भी हो सकता है। आगे अगर हम बात करें कॉलेज लाइफ की अगर हम बात करें वहां पर भी बना, बना रहता है कि हो सकता है इनसे आगे मतलब कंपटीशन मतलब कंपटीटर जो है इनके जीवन में बने रहते हैं। साथ ही साथ अगर जॉब प्लेस की बात करें या फिर बिजनेस की भी बात करें, अगर बिजनेस भी व्यक्ति करता है तो वहां पर भी मतलब कंपटीटर जो है व्यक्ति के साथ जो है बने रहते हैं। ऐसा नहीं कि मतलब वो अब हो सकता था कि आ, किसी क्लास की अगर हम बात करें या फिर स्कूल की या फिर ट्यूशन की अगर हम बात करें तो हो सकता था कि क्लास में ये भी तो आ, मतलब नंबर वन पे हो सकते थे, लेकिन क्या है मतलब इनका लेवल सबसे हाई हो और बाद में उसके बाद लोग और बच्चों का लेवल हो। लेकिन यहां पर क्या होगा, यहां पर इनका लेवल जो है एक बंदा या दो बंदे ऐसे होंगे जो इनसे हाई होंगे, जिसके कारण मतलब कंपटीशन की स्थिति जो है बनी रहती है। तो ऐसी भी स्थिति व्यक्ति के साथ जो है बनती है। साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति को जो है जो विपरीत स्थितियां जो हो जाती हैं उनको संभालना आता है, मैनेज करना आता है, क्योंकि ये देखिए काफी हार्ड वर्कर होते हैं, काफी कठिन परिश्रम जो है करना जानते हैं। और अगर हम बात करते हैं ऐसा व्यक्ति देखिए शत्रु पर, ये तो बता ही दिया कि निडर होता है, अब ये डरते वरते नहीं है तो ये शत्रु पर भी विजय प्राप्त करने वाले होते हैं। और अगर हम बात करते हैं कि ये व्यक्ति जो है मतलब बहुत अधिक ना तो बहुत अधिक कंजूस है ना बहुत अधिक खर्चीले खर्चीले होते हैं, ऐसी स्थिति रहती है। और एक चीज और इनके साथ रहती है, क्योंकि राहु जब अगर हम बात करते हैं षष्ठम भाव में है तो ऐसे व्यक्ति के साथ ये रहता है कि ऐसा व्यक्ति अगर बुरा कर दिया किसी का, ऐसे व्यक्ति ने अगर किसी का बुरा किया तो उसके साथ तुरंत बुरा हो जाएगा, अच्छा किया तुरंत अच्छा हो जाएगा। अर्थात ऐसे व्यक्ति के जीवन में जो सडन मतलब तरीके से जो है मतलब ये होता है कि कर्म फल जो होता है, कर्मों का फल जो है तुरंत मिलता रहता है, अच्छा किया अच्छा मिल गया, बुरा किया बुरा मिल गया, तो ऐसी स्थिति व्यक्ति के साथ रहती है। तो जो व्यक्ति के 6th house में राहु रहता है ऐसे व्यक्ति को अच्छे से अच्छे काम करने चाहिए और गलत चीजों में जो है इलीगल वर्क से जो है दूर रहना चाहिए और जो है झूठ वगैरह जो है अगर या फिर अपना खान पान जो है जैसे अगर हम बात करें अभक्ष्य पदार्थों का सेवन से दूर रहना चाहिए, मद्य मांस शराब की अगर हम बात करते हैं उनसे जो है दूर रहना चाहिए। अब देखिए नेगेटिव राहु जो है क्या करता है, अगर रोगों की बात करें, वैसे तो हमने बता दिया कि अगर शत्रु की बात करें शत्रु नहीं टिकेगा, कर्ज की बात करें कर्ज नहीं टिकने वाला इनका जो है मतलब अगर कर्ज ले लिया तो वो भी खत्म हो जाएगा, शत्रु की बात करें शत्रु भी नहीं रहने इनके सामने, और अगर रोगों की बात करते तो बीमारी भी ज्यादा दिन टिकती नहीं है, ऐसी स्थिति व्यक्ति के साथ रहती है। लेकिन अगर वही राहु नेगेटिव प्रभाव दे रहा है तो बीमारी का कितनी बार जो है पता ही नहीं चलता कि बीमारी आखिर में है क्या। साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति के साथ एक खास बात यह भी रहती है कि ऐसा व्यक्ति जो है मतलब मेडिसिन की अगर हम बात करते हैं, सामने वाले बंदे को जो है कोई मेडिसिन सजेस्ट कर देता है, या फिर जो है आ, मतलब हीलर प्रवृत्ति के होते हैं, डॉक्टर कह सकते हैं, हीलर होते हैं, बिना डॉक्टरी किए भी मतलब एक तरीके से डॉक्टर हो जाते हैं, हीलर कह सकते हैं। मतलब अपनी वाणी से कोई सामने वाला व्यक्ति दुखी है उसके दुखों को दूर करने की ये क्षमता रखते हैं, उसको मोटिवेट कर सकते हैं, उसके दुखों को दूर कर सकते हैं। और अगर बीमारी ही है तो कोई मेडिसिन अगर ये सजेस्ट कर देते हैं तो उससे वो जल्दी ठीक हो जाता है, ऐसी स्थिति बनती है। या कितनी बार जो है अगर कुछ कोई संत महात्मा प्रवृत्ति के व्यक्ति की इस तरह से कुंडली में राहु 6th House में है और या फिर कुछ मंत्र वगैरह भी जानते हैं, तो हो सकता है कि जल पर कोई मंत्र अभिमंत्र कर करके उन्होंने अगर दे दिया तो वो व्यक्ति सही होने लग जाता है, ऐसी स्थिति बनती है। मतलब लोक कल्याण की जो भावना इनमें है उसके लिए अगर ये कुछ काम करते हैं तो उसमें सफलता मिलती है, ऐसा आप यहाँ पे समझ सकते हैं। और एक बात और यहाँ पर कि राहु 6th House के अंदर जो है ये पेट में गर्मी जो है देता है, मतलब यहाँ पर जो है पेट से संबंधित परेशानी व्यक्ति को हो जाती है और आंख वगैरह की परेशानी जो होती है वो सब व्यक्ति के साथ हो जाती है, या फिर चेहरे पर, क्योंकि पेट की गर्मी के कारण चेहरे पर पिंपल वगैरह दाने निकल जाना, ऐसी स्थिति व्यक्ति के साथ बन सकती है, ये स्थिति बनती है यहाँ पर। अब देखिए राहु अगर 6th House में है तो अगर यहाँ से सातवें घर की अगर हम बात करते हैं तो जो बारहवां घर है वहां पर केतु भी आता है। तो जैसे कि राहु 6th House में जब व्यक्ति के होता है तो वहां पर व्यक्ति जो है कहीं ना कहीं व्यक्ति के जीवन में एकांतवास भी आता है। हो सकता है वो एकांतवास उसका पसंद से आए, अर्थात या फिर वो मतलब एकांत में रहना भी पसंद करता है। कभी-कभी उसके जीवन में ऐसा भी हो जाता है, उथल पुथल हो जाती है वर्क प्लेस में भी। तो होता क्या है कि व्यक्ति चाहता है कि मेरे को अब शांति चाहिए, व्यक्ति चाहता है मेरे को एकांत रहना है, थोड़ा सा शांति पसंद करता है और एकांत में भी रहना पसंद करता है। कभी-कभी ऐसी भी स्थिति बनती है। और कितनी बार ऐसा भी होता है कि मतलब जन्म स्थान से, अगर क्योंकि विदेश से भी संबंध आता है तो जन्म स्थान से दूर रह सकता है ऐसा व्यक्ति जो है, और हो सकता है सिंगल रूम में रहकर अकेला भी रहे, ऐसी स्थिति व्यक्ति के साथ जो है बनती है। और 6th House अगर हम बात करते हैं यहाँ पर 6th House में जब राहु है तो केतु वहां पर होता है बारहवें घर में। बारहवें घर का केतु जो होता है क्योंकि मोक्ष कारक भी होता है, तो ऐसे व्यक्ति अगर राहु 6th House में है तो आप अगर ध्यान करते हैं और आप जो है जो स्पिरिचुअल वर्ल्ड होता है उसमें बहुत जल्दी उन्नति कर सकते हैं। अगर आपके राहु 6th House में है, पॉजिटिव प्रभाव दे रहा है, तो आपको जो है ब्रह्म मुहूर्त में उठकर जो है जो है जाप वगैरह करना चाहिए और इससे आपकी जो है अगर ध्यान करते हैं तो थर्ड आई जो है जल्दी एक्टिवेट होकर आपको बहुत कुछ जो है दिखने लगेगा। आप वो सब देख सकते हैं जो एक सामान्य व्यक्ति जो है बिल्कुल भी नहीं देख सकता। जो है अगर हम बात करें कि आप जो है इस दुनिया से पार की अगर हम बात करें पारलौकिक शक्तियों को देख सकते हैं, ऐसी स्थिति व्यक्ति के साथ जो है बन सकती है। जो है ध्यान में जो है तीव्रता के साथ जो है सफलता मिल जाना ऐसे व्यक्ति के साथ होता है। साथ साथ केतु राहु अगर 6th House में तो केतु वहां पर होने के कारण जो ट्वेल्थ हाउस में, मतलब राहु 6th House में अगर तो व्यक्ति की जो है सेक्स लाइफ में भी प्रॉब्लम हो सकती है। बेडरूम रिलेटेड अगर हम बात करें वहां पर प्रॉब्लम हो जाती है, समस्या बन जाती है ऐसे व्यक्ति के साथ। पद प्राप्ति की बात करें, अथॉरिटी की बात करें जॉब में भी, तो व्यक्ति को सब कुछ मिलता है, लेकिन अगर नेगेटिव राहु है तो वो जॉब प्लेस पर बड़ी परेशानी भी क्रिएट कर देता है। अब साथ ही साथ अगर हम बात करें कि देखिए राहु से अगर व्यक्ति प्रभावित है तो राहु की 6th House में राहु जो है व्यक्ति को एक अच्छा पॉलिटिशियन बना सकता है, क्योंकि ये शत्रु पर विजय प्राप्त करना जानते हैं, शत्रु को संभालना जानते हैं, शत्रु शत्रु को मेंटेन कर सकते हैं, अपने शत्रु को किस तरीके से उसको मतलब मेंटेन करना है, किस तरीके से उसका मतलब ध्यान भटकाना है, वो सब काम जो है जानते हैं। तो यहाँ पर राहु, राहु जो है एक अच्छा पॉलिटिशियन भी हो सकता है। अब देखिए राहु जब 6th House में है, जैसा कि हमने बताया, ऐसे व्यक्ति को जो है स्वप्न भी दिखते हैं। और स्वप्न किस तरीके, क्योंकि यहाँ पे मैंने बताया स्पिरिचुअल, अगर ये थोड़ा सा भी स्पिरिचुअल हो जाए तो ये उसमें बहुत अच्छा कर सकते हैं। साथ ही साथ स्वप्न में इनको शिवलिंग दिख जाना जो है, हनुमान जी वगैरह या कोई साधु या फिर कोई कन्या या फिर कोई स्वागिन, इस तरह की अगर हम बात करते हैं जो देवी स्वरूपा हो, देवी के रूप में ऐसी स्त्री मतलब दिख सकती है। साथ ही साथ नाग वगैरह दिखना, नागमणि तक ऐसे व्यक्ति को दिख जाती है, ऐसी स्थिति व्यक्ति के साथ बनती है। और अब ऐसा व्यक्ति जिसके राहु क्योंकि 6th House में है और वर्क प्लेस की अगर हम बात करते हैं तो ऐसा मतलब कहीं ना कहीं प्रोफेशन में ऐसा व्यक्ति जो है सॉफ्टवेयर इंजीनियर की अगर हम बात करें या इलेक्ट्रॉनिक्स की में, मीडिया में, इस तरह में, या फिर अगर हम बात करते हैं पॉलिटिक्स वगैरह, जज वगैरह, वकील वगैरह, ये सब व्यक्ति हो सकता है। अब देखिए यहाँ पर राहु जो होता है, क्योंकि यहाँ पर राहु की अगर हम बात करें पांचवी दृष्टि की बात करते हैं, वो कि 10th house पर पड़ती है, जो कि थोड़ा वर्क प्लेस में अगर नेगेटिव है तो वर्क प्लेस में जो है प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। सातवीं दृष्टि जो है कि द्वादश भाव पर पड़ती है, देखिए गलत काम करने से बचें, अन्यथा यहाँ पर फिर जो है जो यहाँ पर भोग की बात करेंगे वो रोग में भी तब्दील हो सकता है। शत्रु की अगर हम बात करते हैं तो वहां झगड़े की जो अगर हम बात करते हैं तो वो झगड़े के कारण जो है ऐसे व्यक्ति कोर्ट केस वगैरह जो है ये सब स्थिति बन जाती है। मतलब यहाँ पर जो है या एकांतवास जो है वो जेल तक हो सकता है। वो नेगेटिव की अगर हम बात करें वो बहुत अधिक नेगेटिव है, उसको अपनी कुंडली पे ऐसे मत मान लेना कि हमने ऐसा बता दिया तो उसको मान लेना, ऐसा नहीं है, उसमें स्थितियां और भी देखनी पड़ेगी। तो ये सब स्थिति बनती है। यहाँ पे राहु की अगर हम बात करें, नवी दृष्टि की बात करें, वो कि धन भाव पर पड़ रही है, ठीक है, धन भाव पर पड़ रही है तो राहु का काम सडन तरीके से होता है, तो यहाँ पर व्यक्ति को अगर पॉजिटिव है तो आकस्मिक धन लाभ भी दिला देगा। साथ ही साथ अगर थोड़ा नेगेटिव प्रभाव अगर दे रहा है तो वहां पे धन संचय नहीं होने देगा, धन संचय में समस्या भी ला सकता है। और ऐसा व्यक्ति का जो धन होगा वो कोर्ट केस की अगर हम बात करें, मतलब गलत चीजों में अगर गलत राहु नेगेटिव प्रभाव दे रहा है तो वहां पर हो सकता है कोर्ट केस, दवाई वगैरह में, झगड़े वगैरह में ऐसे व्यक्ति का धन जो है जाता रहे, ऐसी स्थिति व्यक्ति के साथ जो है बन सकती है, लड़ाई झगड़े वगैरह में जो है धन वेस्ट हो सकता है। तो यहां पर अगर राहु अगर आपके 6th House में तो आपको जो है इलीगल वर्क की अगर हम बात करते हैं, गलत काम की बात करते हैं, लड़ाई झगड़े से जो है दूर रहना चाहिए। और उपाय की अगर हम बात करें तो यहाँ पर श्रेष्ठ उपाय रहेगा कि ओम नमः शिवाय का ब्रह्म मुहूर्त में उठकर अगर आप जाप करते हैं तो वो बहुत श्रेष्ठ रहेगा। रुद्राक्ष की माला पर जो है 108 बार प्रतिदिन जो है इसका जाप आपको अवश्य करना चाहिए। ध्यान भी कर सकते हैं, ध्यान करने से भी बहुत लाभ आपको लगने वाला है और करके देखिए आपको अपने आप महसूस हो जाएगा। साथ ही साथ अगर हम बात करें सुबह जो है ऐसे व्यक्ति को एक गिलास पानी जो है सुबह उठने के तुरंत बाद जो है एक गिलास ताजा पानी जो है एकदम पी लेना चाहिए जो है।
और ऐसा करने से व्यक्ति को विशेष रूप से लाभ लगेगा। साथ ही साथ अगर हम बात करें जो कि पेट की गर्मी की अगर हम बात करते हैं, उन सब चीज़ों में जो दाने की अगर हम बात करें, पिंपल की अगर हम बात कर रहे थे, उन सब चीज़ों में भी विशेष रूप से राहत मिलेगी। और ऐसे व्यक्ति को जो है हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए प्रतिदिन और संकट मोचन हनुमान अष्टक जो है उसका भी जो है पाठ करना चाहिए और ऐसा करने से व्यक्ति को विशेष रूप से लाभ मिलेगा। तो ये राहु की नेगेटिव जो साइड होगी उसके लिए तो हमने बता ही दिया आपको जो है ये उपाय भी करिए, साथ ही साथ जो है मतलब गलत काम करने से बचिए, गलत काम, झगड़ा वगैरह, दूसरे के लफड़े में पड़ जाना, उन सब चीजों से आपको जो है बचना चाहिए। और इस तरह से वैसे राहु 6th House में अपना अच्छा ही परिणाम देता है, व्यक्ति को बहुत मेहनती बना देता है, निडर बना देता है, डरपोक नहीं होता, निडर होता है, साहसी होता है, बोलने में भी अच्छा होता है, अच्छा खासा रहता है, तो सब चीजें अच्छी रहती है। यहाँ पर वैसे विशेष रूप से जो है बुध का, शनि का और मंगल का जो है इस भाव पर आधिपत्य रहता है, क्योंकि देखिए शनि सर्विस से जोड़ सकते हैं, मंगल को कंपटीशन से जोड़ सकते हैं, और बुध की अगर हम बात करें काल पुरुष की कुंडली में यहाँ पर बुध की अगर हम बात करें कन्या राशि आती है, और ऐसा व्यक्ति अगर यहाँ पे राहु जो है कन्या राशि के अंतर्गत 6th House में है और बुध की भी अच्छी प्लेसमेंट हैगी, तो यहाँ पर एक तरीके से आप ये भी समझ सकते हैं कि व्यक्ति जो है बहुत अच्छा जो है जज बन सकता है, वकील बन सकता है, वकील बहुत अच्छा बन सकता है ऐसा व्यक्ति जो है। तो कुल मिलाकर ये राहु का जो है षष्ठम भाव में प्रभाव है, आप अपनी कुंडली में देख सकते हैं और इससे संबंधित जो उपाय बताए हैं वो आप कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय माता दी।